हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे कि किसी भी Website को बनाने के लिए क्या-क्या टूल्स यूज़ कर सकते हैं हम। यानी हम एक ही टूल्स में रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, हमारे पास बहुत सारे टूल्स होते हैं किसी भी Website को डिज़ाइन करने के लिए और बनाने के लिए। तो यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो हम कोडिंग से बना लें अपनी Website और या फिर हमारे पास बहुत सारे ड्रैग एंड ड्रॉप वाले फीचर्स होते हैं बहुत सारी वेबसाइट्स के अंदर कि हम सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप एलिमेंट्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करके एक बहुत ही ज़्यादा सुंदर Website बना सकते हैं। तो इस वीडियो में हम ऐसे ही बहुत सारे टूल्स के बारे में बात करेंगे और उनमें से जो सबसे बेटर और इजी रहेगा उसके बारे में हम अपने फर्दर लेक्चर्स में बात करेंगे और उसी पे काम करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला जो टूल है हमारे पास Website को डिज़ाइन करने का और बनाने का, वो है वर्डप्रेस। वर्डप्रेस एक ऐसा टूल है जहाँ पर आप अपनी Website बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल तक, एक बहुत ज़्यादा पोटेंशियल लेवल तक अपनी Website को बना सकते हैं। उसके अंदर बहुत सारे फीचर्स होते हैं। वर्डप्रेस बेसिकली आपका फ्री भी होता है और पेड भी होता है। इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हमें यूज़ करनी होती हैं वो सारी, बहुत सारी चीज़ें इसमें पेड होती हैं और कुछ चीज़ें फ्री भी होती हैं। तो फ्री में भी आप बहुत अच्छी Website भी बना सकते हैं। बट इसमें क्या होता है, आपको जो डोमेन नेम है और जो होस्टिंग है, कभी कभार उसके चार्जेस करते हैं ये लोग। आप इसको फ्री में भी बना सकते हो अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करके, पर वो बहुत ज़्यादा टेक्निकल हो जाता है। इसलिए जो टेक्निकल बैकग्राउंड से नहीं है, जैसे कि मैंने शुरू में बताया था इस कोर्स के, कि उनके लिए उनके लिए वीडियो है जो, जो इस टेक्निकल बैकग्राउंड से नहीं है और जिनको कोडिंग के बारे में कुछ नहीं पता है, तो वो भी एक Website बना सके। इस कोर्स को ऐसा डिज़ाइन किया गया है। तो इस वीडियो में हम अपने इस कोर्स में वर्डप्रेस का यूज़ नहीं करेंगे, बट ये आपकी एक जनरल नॉलेज के लिए है कि हम वर्डप्रेस का भी यूज़ कर सकते हैं अपनी Website को डिज़ाइन करने के लिए और Website को बिल्ड करने के लिए। यहाँ पे देखिए वर्डप्रेस के अंदर का लुक कैसा होता है। वर्डप्रेस के अंदर हमारे पास साइड में यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। हम कलर चेंज कर सकते हैं बटन का, बटन को ऐड कर सकते हैं, हेडिंग का, टेक्स्ट का साइज़ वगैरह ये सब चेंज कर सकते हैं, ये सब चीज़ें। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो है विक्स। विक्स भी एक Website है जहाँ पर आप अपनी Website को डिज़ाइन कर सकते हैं, Website को बिल्ड कर सकते हैं just by just dragging and dropping. मतलब आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके, एलिमेंट्स को ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप यहाँ पे अपनी बहुत ही ज़्यादा सुंदर Website बना सकते हैं। तो ये भी हमारे पास एक ऑल्टरनेटिव ऑप्शन है Website को डिज़ाइन करने का और Website को बिल्ड करने का।
नेक्स्ट हमारे पास जो ऑप्शन आता है वो है लेआउट इट. लेआउट इट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप अपनी Website को लेआउट कर सकते हो। यानी अगर जिनको कोडिंग आती है तो तो वेल एंड गुड, आप इस पे काम कर सकते हो आराम से। और यहाँ पे जो आपको कोडिंग किस लिए आनी चाहिए, यहाँ पे जो टेक्स्ट वगैरह होता है, यानी जहाँ पे आपको टेक्स्ट का अगर कुछ चेंज करना है, अगर यहाँ पे टेक्स्ट पे लिखा हुआ है try our simple front end and management tools, आपको इसकी जगह पे कुछ और लिखना है तो उसके लिए आपको एच टी एम एल और सी एस एस आनी चाहिए। तो ये कोडिंग वाला पार्ट हो जाता है, तो इस कोर्स में हम इस बारे में बात नहीं करेंगे, but as a knowledge purpose मैंने आपको ये वाला एक प्लेटफॉर्म बताया है जहाँ पे आप अपनी Website को लेआउट, मतलब उसका लेआउट डिज़ाइन कर सकते हो, ये उसके लिए बेस्ट है। ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप यहाँ पे लेआउट तो डिज़ाइन कर सकते हो, पर उसकी अंदर की जो एलिमेंट्स की जो चीज़ें हैं, एलिमेंट्स के अंदर की जो मॉडिफिकेशन है, वो आप सिर्फ कोडिंग से ही कर सकते हो। नेक्स्ट जो प्लेटफॉर्म है वो है हमारे पास वीबली। इस कोर्स में हम वीबली पे ही काम करेंगे और हम क्यों काम करेंगे वो हम डिस्कस कर लेते हैं। वीबली एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आपको ईज़िली Website क्रिएट करने का ये ऑप्शन देता है और यहाँ पे भी आप अपनी एक नॉर्मल और एक अच्छी Website भी डिज़ाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे क्या होता है आपके पास, यहाँ पे जो इसका डैशबोर्ड होता है, इसका जो लेआउट होता है वो बहुत ज़्यादा ईजी होता है और कोई भी पर्सन उसको देख के समझ सकता है कि ठीक है इस टूल का यूज़ ये हो सकता है। तो यहाँ पे इसको यूज़ करना ईजी है, पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़, ये फ्री है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पे आपको डोमेन नेम मतलब पब्लिश करने तक, मतलब बनाने से लेकर पब्लिश करने तक Website को, ये जितनी भी चीज़ें हैं यहाँ पे आपको फ्री में अवेलेबल कराता है। आप यहाँ पे अपना खुद का डोमेन नेम भी परचेज़ करके कर सकते हो और ये आपको कुछ फ्री सब डोमेन्स भी देता है जिससे कि आप अपनी Website को एक नाम से होस्ट कर सको। इसी प्लेटफॉर्म के हम बारे में हम बात करेंगे तो इसके अंदर का कुछ जो अंदर के डैशबोर्ड है, इस वीबली के जो अंदर की जो चीज़ें हैं वीबली प्लेटफॉर्म के कुछ डैशबोर्ड कुछ ऐसा दिखता है जैसे कि आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा है। यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स होते हैं, उनको हम ड्रैग करते हैं और अपनी Website के अंदर ड्रॉप कर देते हैं। जैसे मैंने बटन ड्रॉप किया और इस बटन के अंदर कुछ भी चेंज करना है, आपको सेंटर में लाना है बटन, कुछ भी करना है वो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसी कोर्स में हम सिर्फ वीबली के बारे में बात करेंगे। वीबली पे Website बनाने से लेकर और पब्लिश करना कैसे होता है, पब्लिश कैसे करते हैं Website को, वो हम वीबली पर ही सीखेंगे। यहाँ पे इसलिए इस कोर्स को ऐसे ही डिज़ाइन किया गया है जिससे कि आपको इजी रहे Website बनाना और हम पूरी Website बनाना सीखेंगे इसके अंदर। So thank you so much, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।